हेलो स्टूडेंट्स, इससे पहले जो क्वेश्चन नंबर वन से क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक हम कर चुके हैं, ये हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है। क्या कह रहा है, इतना बराबर इतना आपको प्रूफ करना है, ठीक है। आप एक बार बुक भी देख लेना, ठीक है, और पिछला वीडियो आप ज़रूर देख लेना। तो हम इसका सॉल्यूशन यहाँ पर करते हैं, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का। सबसे पहले हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड लेंगे। आपके मन में साथ आ, आता होगा कि राइट हैंड साइड क्यों नहीं ले जा रहा है। देखो राइट हैंड साइड छोटा चीज़ है, आप छोटा से बड़ा लाना थोड़ा सा टफ पड़ता है, लेकिन बड़ा से छोटा आसानी से ले आया जा सकता है, लाया जा सकता है। तो हम लेफ्ट हैंड साइड ले लिए, one plus cot square theta और multiply with tan theta divided by sec square theta. ध्यान रखना, सबसे पहले आपको प्रूफ क्या करना है, ये वाले आपके माइंड में चलना चाहिए कि कॉट कैसे लाएं कैसे लाएं, ये इस तरीके के माइंड में चलना चाहिए, ठीक है। Simply one plus cot square theta बराबर होता है कॉसेक स्क्वायर। अगर यहाँ पर थीटा है तो थीटा लिखेंगे into tan theta divided by sec square theta. अब क्या कर सकते हैं हम, आपको पता है कॉसेक थीटा बराबर वन बाई साइन थीटा होता है। यहाँ पर स्क्वायर है तो साइन में भी स्क्वायर लगेगा, और टैन थीटा बराबर होता है sine theta by cos theta divided by sec square theta. Sec theta बराबर होता है वन बाई कॉस थीटा। यहाँ पर स्क्वायर है तो यहाँ पर लग जाएगा स्क्वायर, कोई दिक्कत, नो प्रॉब्लम। उसके बाद यहाँ पर देखो ये sine theta sine theta, cos theta cos theta, क्या बच गया आपका यहाँ पर अगर हम देखा जाए तो बच गया one by sine theta by one by cos theta. अब हम सॉल्व करेंगे तो वन बाई साइन थीटा ये ऊपर जाएगा तो cos theta by one, multiply with multiply करेंगे तो ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो cos theta by sine theta, cos theta by sine theta you will get cot theta. तो यही चीज़ तो हमको राइट हैंड साइड में लाना था, क्लियर तरीके से देख सकते हैं आप। तो राइट हैंड साइड में हमने ये चीज़ लेते आया, राइट हैंड साइड, तो ये हमारा प्रूव्ड हो गया क्लियर तरीके से, कोई प्रॉब्लम भी नहीं हुआ, ठीक है। ध्यान रहे काटने का तरीका पूरा मत काटिएगा, जो पावर वाला हिस्सा है उसको काटिएगा और इस पूरे को काटिएगा। इसका मतलब है साइन दो ठो है, टू टाइम साइन थीटा है, तो एक साइन थीटा कट गया तो जाहिर सा बात है एक साइन थीटा बचेगा आपका। उसी तरह यहाँ पर एक कॉस थीटा कट गया तो एक कॉस थीटा तो बचेगा ही, ठीक है। स्टूडेंट ये हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है। देखो हम आपको पूरा पूरी सॉल्यूशन कराएंगे एकदम, आप बस थोड़ा सा हेल्प करें, हमारे चैनल पे सब्सक्राइब कर दें और लाइक कर दें, ठीक है, जिससे कि हमको सपोर्ट मिले, और सपोर्ट मिलेगा तो हम काफ़ी मोटिवेट होते हैं, ठीक है। इस बात की सौ परसेंट गारंटी, हम वर्क पूरी ईमानदारी से करेंगे आपके लिए, ठीक है। बस आप थोड़ा सा सपोर्ट बनाए रखें।
यहाँ पर बाबू देखो लेफ्ट हैंड साइड हमने यहाँ पर लिया, देखो इसको देखो तो ए, इसको अगर हमने ए कंसीडर किया, इसको बी कंसीडर किया, तो एक फॉर्मूला बन जाएगा a plus b a minus b. तो a plus b a minus b बराबर होता है ए स्क्वायर, यानी जब हम बात करें ए स्क्वायर यानी सेक थीटा का स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर यानी कॉस थीटा, बी की जगह क्या है कॉस थीटा, यानी सेक स्क्वायर थीटा। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, सेक एंगल पे तो स्क्वायर नहीं ना चढ़ेगा, माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। ध्यान रखना आपको यहाँ पर ये वाले टारगेट रखना है कि ये चीज़ किसी तरीके से लाना है, साइन और टेन के टर्म में लाना है। अब देखो आपको पता है सेक स्क्वायर थीटा बराबर होता है one plus tan square theta, तो होशियार आदमी सबसे पहले ये काम कर देगा क्योंकि उसको पता है राइट हैंड साइड में क्या है, टेन है, तो टेन कैसे लाएंगे उसके दिमाग में ही चलेगा। तो ऑटोमेटिक सेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus tan square theta. यहाँ पर माइनस बाहर है, फिर होशियार आदमी क्या करेगा, सबसे पहले देखेगा टेन के साथ क्या है तो साइन देखेगा, तो होशियार आदमी सोचने लगेगा टेन के साइन कैसे लाया जाए, साइन टेन के साथ साइन कैसे लाया जाए, साइन, साइन कैसे लाया जाए। तो होशियार आदमी सबसे पहले इसको देखेगा कॉस स्क्वायर थीटा, तो वो सोचेगा कि कॉस स्क्वायर थीटा क्यों ना लिख सकते हैं one minus sine square theta. कैसे लिख सकते हैं, क्योंकि आपको पता है cos square theta plus sine square theta बराबर वन। अब हम देखो अभी हम ब्रैकेट में ही रखेंगे, अब इसको ब्रैकेट को ओपन करेंगे one plus tan square theta और minus one plus sine square theta. तो ध्यान रखना इस वन को और ये वन कैंसिल हो जाएगा प्लस माइनस, तो यहाँ आ जाएगा आपका tan square theta plus sine square theta. तो आपको सोचना पड़ेगा कि राइट हैंड साइड में क्या लाना है, क्या लाना है सबसे पहले, ठीक है। जैसा कि हमने आपको सोच के सोचा कि हाँ भाई इस तरीके से करेंगे तो हमारा ये प्रूफ्ड ईजी वे में हो जाएगा। तो राइट हैंड साइड में हमको ये चीज़ लाना था, देख सकते हैं ये चीज़ आ गया, तो ये प्रूव्ड हो गया। ये अट्ठारह नंबर हमारा कंप्लीट, कोई दिक्कत नहीं, नो प्रॉब्लम, ठीक है। सॉरी ये आपका सत्रह नंबर है, ठीक है स्टूडेंट। ये आपका एटीन नंबर है, sec A one minus sine A into sec A plus tan, इतना बराबर आपको वन लाना है, ठीक है। सबसे पहले आपने क्या करना है, यहाँ से सॉल्यूशन स्टार्ट करना है इसका। आपने सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड लेना है, लेफ्ट हैंड साइड आपने ले लेना है, क्या है वो ले ले, sec A one minus sine A sec A plus tan A, ठीक है। अब आपने सोचना है कि कैसे इसको इतना बराबर इसको सॉल्व करने के बाद वन आ जाए, आपको इस माइंड में चलना चाहिए ये चीज़। यहाँ पर ये चीज़ सेक ए है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा आपने क्या करना है, एकदम आराम आराम से समझना है। इस सेक ए को इससे भी मल्टीप्लाई करना है, इससे भी मल्टीप्लाई करना है। तो sec A minus sec A into sine A, और इस पर कोई चेंजेस नहीं करना आपको, इसी तरह रहने देना है। Sec A plus tan A. अब आपने क्या करना है, यहाँ पर सेक ए, आपको पता है सेक ए बराबर, क्योंकि यहाँ पर देखा जाए तो टेन है, तो अगर हम इधर टेन लेते आए तो कोई ना कोई फॉर्मूला में आ जाएगा हमारा। तो हम अगर मान लो यहाँ पर इसको लिख दें वन बाय कॉस ए, हमको पता है सेक ए बराबर वन बाय कॉस ए लिख सकते हैं। ये हो गया मल्टीप्लाई विथ साइन ए। अब sec A plus tan A, अब ध्यान रखना ये हो गया आपका sec A minus sine by cos. तो यहाँ पर सिंपली अगर हम नेक्स्ट स्टेप में लिख दें sec A minus sine A by cos A, ये हो गया sec A plus tan A, तो कितना हो जाएगा हमारा sec A minus tan A sec A plus tan A. अब ध्यान दो बाबू कि ये ए मानो ये बी मानो, तो A minus B A plus B का फॉर्मूला होता है, उस फॉर्मूला को हमने यूज़ करना है। तो A square minus B square, यानी देखो सेक ए का होल स्क्वायर इस तरीके से लिखो, सेक ए पूरे का स्क्वायर लिखो, या, या आप ऐसे लिख दो सेक स्क्वायर ए, ठीक है, ये दोनों ऐसे लिखो ऐसे लिखो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो A minus B A plus B A square यानी sec square A minus B square यानी टेन स्क्वायर ए, ठीक है। ध्यान रखना अगर आप ये स्टेप लेते हैं तो ये स्टेप से ये स्टेप आना ही पड़ेगा, आई बस में इसी को ऐसे लिख सकते हैं, इसी को ऐसे लिख सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो sec square A minus tan square A बराबर क्या होता है वन, आपको पता है। One plus tan square A बराबर पता है सेक स्क्वायर होता है, तो sec square A minus tan square A बराबर वन होगा। तो हमारा राइट हैंड साइड आ गया आपका, राइट हैंड साइड, यही चीज़ तो प्रूफ हो गया क्लियर तरीके से। क्वेश्चन ये वाला हमारा कंप्लीट होता है अट्ठारह नंबर पे, क्लियर तरीके से देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। स्टूडेंट ये आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, ये दिया हुआ है tan square theta minus sine square theta बराबर इतना। हमने क्या करना है, सॉल्यूशन स्टार्ट करना है इसका। तो हमने सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड ले लेना है। अब आप बार बार सोचते होंगे कि राइट हैंड साइड क्यों नहीं लेते, तो देखो आप जो भी ले सकते हो यहाँ पर, लेफ्ट लो राइट लो से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, जो आपको इजी लगता है उसको आप यहाँ पर ले सकते हो, उसमें कोई डिबेट नहीं चल रहा है, ठीक है। यहाँ पर आप दोनों ले सकते हैं, दोनों में से कोई एक, जो मन आपकी। तो tan square theta minus sine square theta. अच्छा tan square theta, tan theta बराबर क्या होता है साइन बाई कॉस, यानी टेन स्क्वायर थीटा बराबर हो जाएगा sine square theta by cos square theta minus sine square theta.
यहाँ पर कुछ नहीं तो वन तो होगा छुपा हुआ, इसका इसका नीचे वाले का एलसीएम लेंगे तो कॉस स्क्वायर थीटा, यहाँ पर हो जाएगा sine square theta minus, sine square theta multiply with cos square theta. यहाँ तक क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, नो प्रॉब्लम, ठीक है। आगे हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, यहाँ पर हम साइन साइन कॉमन ले लेंगे। जब हम साइन स्क्वायर थीटा कॉमन लेंगे तो यहाँ आ जाएगा one minus cos square theta divided by नीचे बचेगा कॉस स्क्वायर थीटा। अब हमने यहाँ पर sine square theta sine square theta common ले लिया। अब हम इसको ऐसे लिख सकते हैं sine square theta divided by cot, sorry cos, cot बोले, cos square theta into one minus cos square theta. अब देखो sine square theta by cos square theta बराबर होता है टेन, तो टेन स्क्वायर थीटा, और one minus cos square theta बराबर होता है साइन स्क्वायर थीटा। तो यहाँ पर राइट हैंड साइड में मेरे को यही चीज़ लाना था, जो कि हमने यहाँ पर क्लियर तरीके से ला दिया। राइट हैंड साइड में ये चीज़ आपका आ गया क्लियर तरीके से, तो ये प्रूव्ड हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ईजी वे में बन गया, बार बार समझो आराम से समझ में आएगा। स्टूडेंट ये आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, सॉल्यूशन इसका करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड लेंगे। क्या है लेफ्ट हैंड साइड में वो, वो ले लो, one plus tan square theta one minus sine theta one plus sine theta. यहाँ पर इतना बराबर हमको वन लाना है। One plus tan square theta जो होता है वो बराबर होता है सेक स्क्वायर थीटा। यहाँ पर one minus sine A plus B A minus B A square यानी वन का square one minus B square यानी sine square theta. Sec square theta multiply with one minus sine square theta will be cos square theta. इन दोनों का जो वैल्यू होगा वन होगा। सेक स्क्वायर थीटा यानी सेक थीटा बराबर होता है वन बाई कॉस थीटा, तो स्क्वायर है तो इसमें स्क्वायर चढ़ जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें भी तो स्क्वायर आना चाहिए वन में, तो वन का स्क्वायर तो वन ही होता है ना। अरे आपको देखो क्लियर समझा देते हैं। देखो सेक थीटा बराबर होता है, इधर समझाते हैं, सेक थीटा बराबर होता है वन बाई कॉस थीटा। अब अगर इसमें स्क्वायर चढ़ाते हैं सेक थीटा, इधर भी स्क्वायर तो इधर भी तो स्क्वायर चढ़ेगा। अब इस सेक थीटा का होल स्क्वायर लिखो या सेक इस, इसी को इस तरह से लिखो, बात बराबर है। अब अलग अलग करोगे तो वन का स्क्वायर वन और कॉस स्क्वायर थीटा, जब स्क्वायर चढ़ जाता है तो इसमें भी स्क्वायर आ जाएगा, वही बात है ना, इंटू कॉस स्क्वायर थीटा। तो ध्यान रखना कॉस स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा आपका कैंसिल हो गया, यहाँ पर वन आ गया। राइट हैंड साइड में वन लाना था, वन आ गया। क्लियर तरीके से क्वेश्चन आप ट्राई करोगे तो बहुत अच्छा तरीके से बन जाएगा, खुद ही प्रूव्ड हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, नो प्रॉब्लम, आराम से हो गया। ये हमारा ट्वेंटी थ्री का वन नंबर है, ठीक है। सबसे पहले हम सॉल्यूशन इसका करते हैं, तो सबसे पहले हम लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं। अब आप सोच रहे होंगे why are you taking left hand side always, तो देखो राइट हैंड साइड भी लेके भी बना सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, रुकावट नहीं है। You are independent, तुम स्वतंत्र हो, तुम्हारे को जो मेथड अच्छा लगता है वो मेथड। देखो कॉट बराबर लिख सकते हैं cos theta by sine theta, और टैन थीटा बराबर लिख सकते हैं sine theta by cos theta. यहाँ पर क्या करोगे, यहाँ पर नीचे नीचे एलसीएम लोगे तो साइन थीटा कॉस थीटा आएगा, sine theta sine theta cancel हो, cos square theta minus sine square theta. ध्यान रहे ऊपर भी देखो, राइट हैंड साइड में भी देखो क्या लाना है, तो ये वाली चीज़ लाना है। अब इसके बारे में सोचो, देखो ये वाला चीज़ नीचे जो न्यूमरेटर में है, सॉरी डिनोमिनेटर में जो है वो तो मैच कर रहा है, लेकिन न्यूमरेटर वाला मैच नहीं कर रहा। देखो यहाँ पर कॉस ही है, साइन नहीं है, यानी कहीं ना कहीं साइन को कॉस के टर्म में लाना पड़ेगा। तो कॉस स्क्वायर थीटा, इस साइन स्क्वायर थीटा बराबर कैसे लिख सकते हैं, one minus cos square theta divided by sine theta into cos theta. अब ध्यान रखना cos square theta one cos square theta divided by sine theta into cos theta. ध्यान रखना cos square theta plus cos square theta will be two cos square theta minus one sine theta cos theta. तो यही चीज़ तो मेरे को लाना था, क्लियर तरीके से देखो, है ना। तो राइट हैंड साइड में ये चीज़ आ गया, तो ये हमारा प्रूव्ड हो गया क्लियर तरीके से, कोई दिक्कत नहीं, नो प्रॉब्लम, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, बार बार समझो, नहीं समझ में आए तो बार बार कोशिश करो समझने का। ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं, तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या क्या है आपका, cos square theta by sine theta minus cosec theta plus sine theta. ध्यान रखना इसकी वैल्यू आपको राइट हैंड साइड में कितनी लानी है, ज़ीरो लानी है। तो देखो इसको सॉल्व करते हैं तो देखते हैं अगर सॉल्व करने के बाद ज़ीरो आ गया तो हमारा ये प्रूव्ड हो जाएगा। तो देखो कॉस स्क्वायर थीटा, इसको एज it is रहने दो, अच्छा बीच में प्लस का साइन है ध्यान रखना, बाय साइन थीटा, इसको हम वन बाई साइन थीटा कह सकते हैं, कॉसेक थीटा बराबर आराम से साइन थीटा। अब नीचे कुछ नहीं तो वन है। अब साइन थीटा ये हो गया cos square theta minus one plus sine square theta. ध्यान रखना cos square theta plus sine square theta का जो वैल्यू होता है वन होता है। एक जगह कर लो तो one minus one by sine theta यानी ज़ीरो बाई साइन थीटा, तो zero by sine theta will be zero. तो यही चीज़ तुमको राइट हैंड साइड में लाना था, राइट हैंड साइड में आ गया ज़ीरो आपका, तो ये चीज़ प्रूव्ड हो गया। समझे, लेफ्ट हैंड साइड में ये चीज़ लेकर आपको राइट हैंड साइड में ज़ीरो लाना था, जो कि आपने ईजी वे में निकाल लिया, आराम से आपने समझ लिया, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। देखो आप खुद से कोशिश करोगे तो सब क्वेश्चन बन सकता है, लेकिन I don't know आपसे किस कौन सा क्वेश्चन बन रहा है कि कौन सा नहीं बन रहा है, इसलिए हम कोशिश करते हैं ज़्यादातर क्वेश्चन को सॉल्व कर देना, कर देने का, ताकि हमको समझ में ऐसे नहीं आ रहा है ना आपको कौन समझ में आ रहा है कौन सा नहीं, आपके लिए कैपेबल है। फटाफट लाइक भी कर दें, क्योंकि सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा लोग, एटी परसेंट लगभग सब्सक्राइब नहीं करते चैनल को, देखते हैं फिर भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। ये, ये मत कीजिए, आप सब्सक्राइब भी कर दीजिए, सपोर्ट मिलेगा, है ना, ताकि हम इस तरह से काम करते रहेंगे। इनका, इनका एलसीएम लिए one plus sine A one minus sine A, one plus sine A one plus sine A cancel हो जाएगा, तो one minus sine A plus one plus sine A, यहाँ पर one sine A sine A cancel हो गया, यहाँ पर बच गया two by A plus B A minus B, formula होता है A square minus B square, यानी one minus sine square A, तो two by one minus sine square A cos square A, तो two by cos square A मतलब कितना हो गया टू सेक स्क्वायर ए। तो लेफ्ट हैंड साइड में ये चीज़ लिया हमने और राइट, तो ये हमारा प्रूव्ड हो गया, ठीक है। राइट हैंड साइड आपका आ गया, ये प्रूव्ड हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, ठीक है। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। लेफ्ट हैंड साइड पहले ले लेते हैं हम, लेफ्ट
राइट हैंड साइड में क्या प्रूफ करना है वो याद रहना चाहिए, ठीक है।
हैंड चाहिए। यहाँ पर सिंपली क्या करना है, एकदम आराम से सॉल्व करेंगे, कोई घबराने वाली बात नहीं है। यहाँ पर आप इसको दो तीन इसका एलसीएम ले लेते हैं, तो cos theta one plus sine theta one plus sine theta दो बार हो जाएगा, one plus sine theta into one plus sine theta, यानी वन प्लस साइन थीटा का whole square plus one plus sine theta one plus sine theta cancel हो जाएगा कट के, तो कॉस स्क्वायर थीटा आ जाएगा। अब हम इसको क्या करते हैं, फॉर्मूला में ब्रेक करते हैं, तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर, plus two sine A, two, two A square plus B square plus two A B, यानी two sine theta plus cos square theta divided by cos theta one plus sine theta. ध्यान रखिएगा sine square theta plus cos square theta का जो वैल्यू होता है वो टू होता है, ए, सॉरी वन होता है, तो one plus one will be two, तो two plus two sine theta divided by cos theta one plus sine theta. अब हम क्या करेंगे, नाउ यहाँ से टू कॉमन लेंगे, तो two one plus sine theta और cos theta one plus sine theta. ध्यान रखिएगा one plus sine theta one plus sine theta cancel हो गया और टू बाई कॉस जो है हमारा हो गया टू सेक थीटा, क्योंकि आपको पता है one by cos sec theta होता है, तो टू मल्टीप्लाई में तो मल्टीप्लाई में ही रहेगा। तो ये आपका लेफ्ट हैंड साइड में हमने ये चीज़ ले लिया, ये वाले, और राइट हैंड साइड में ये चीज़ लाना था, तो ये आपका आ गया, प्रूव्ड हो गया। क्लियर तरीके से बार बार समझो, कोशिश करो समझने का, कोई दिक्कत हो तो, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, इतना बराबर इतना बराबर इतना, ये तीनों को इक्वल प्रूफ करना आपको, है ना। तो सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं हम, one plus tan square theta divided by one plus cot square theta, ठीक है। One plus tan square theta will be sec square theta, one plus cot square theta will be cosec square theta. तो यहाँ पर we know that, एक मिनट रुकिएगा थोड़ा सा, तो मेरे को पता है सेक थीटा बराबर वन बाई कॉस थीटा होता है, तो सेक स्क्वायर थीटा बराबर हो जाएगा one by cos square theta by one by sine square theta. तो यहाँ पर one by cos square theta into sine square theta by one, तो ये हो जाएगा आपका टेन स्क्वायर थीटा। कितना हो जाएगा, टेन स्क्वायर थीटा। ये भी चीज़ क्लियर है। ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड में जो आया वो आपका टेन स्क्वायर थीटा आया। अब हमारा middle hand side M H S, one minus tan theta by one minus cot theta, इस पूरे का स्क्वायर, ठीक है। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, one minus sine theta by cos theta by one minus cos theta by sine theta, इस पूरे का स्क्वायर।
कितना हो जाएगा देखो, cos theta minus sine theta by cos theta, थोड़ा सा शॉर्टकट भी करेंगे हम, into sine theta by sine theta minus cos theta, इस पूरे का स्क्वायर, इस पूरे पे पावर टू, ठीक है। यहाँ तक तो क्लियर है। आगे देखते हैं, यहाँ हो जाएगा cos theta minus sine theta sine theta, यहाँ से माइनस कॉमन लेते हैं तो माइनस कॉस थीटा, और यहाँ हो जाएगा cos theta minus sine theta. ये चीज़ के लिए देखते हैं कितना आता है। अगर हम माइनस कॉमन लेते हैं तो minus sine theta plus cos, ठीक है। तो यहाँ
ध्यान रहे आपको यहाँ पर cos theta minus sine theta और cos theta minus minus sine theta ऊपर नीचे कैंसिल हो जाएगा। और ध्यान रहे इस पूरे में स्क्वायर है जो कि हम देना भूल गए थे, तो आप पूरे में पावर दे दीजिएगा। किस में? पूरे में cos theta minus sine theta into sine theta by minus cos theta into cos theta minus sine minus sine theta पूरे का होल स्क्वायर। अब उसके बाद देखो cos theta minus sine theta ऊपर वाले को हम कैंसिल करना भूल गए हैं, तो ऊपर नीचे दोनों तरफ कैंसिल होगा। जब ऊपर नीचे कैंसिल हो जाएगा तो माइनस साइन बाई कॉस बचेगा, तो माइनस साइन बाई कॉस मतलब क्या हो गया, minus tan theta, minus tan theta का होल स्क्वायर मतलब टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है।
अब हम राइट हैंड साइड लेंगे, तो राइट हैंड साइड में ऑलरेडी टेन स्क्वायर थीटा है ही, तो सो हमारा इसलिए जो हमारा लेफ्ट हैंड साइड है बराबर है राइट बराबर है मिडिल हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड, तो हेंस प्रूव्ड। क्लियर तरीके से हमने तीनों left hand side, middle hand side और राइट हैंड साइड इक्वल देख सकते हैं आप, क्लियर तरीके से हो गया, ठीक है। ये हमारा ट्वेंटी नाइन है question, one plus sec theta by sec theta, one plus sec theta by sec theta बराबर इतना, तो लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं, क्या है वन प्लस सेक थीटा, जो प्रूफ करना वो भी दिमाग में रहना चाहिए, बार बार हमने बोला इस चीज़ को। तो वन प्लस सेक थीटा, तो अगर हम इसको सेक थीटा को वन बाई कॉस थीटा लिखते हैं तो कोई दिक्कत है, वन बाई कॉस थीटा। अगर थोड़ा सा शॉर्ट फॉर्म लिखते हैं तो cos theta plus one by cos theta, अगर हम शॉर्ट में लिखते हैं थोड़ा सा तो कॉस थीटा बाई वन हो जाएगा। यहाँ पर cos theta plus one by cos theta और one by cos theta, cos theta cancel हो गया, तो यहाँ आ गया वन प्लस कॉस थीटा। ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड, अब राइट हैंड साइड में ये चीज़ लाना था मेरे को, ठीक है। अब हम सोच रहे हैं कैसे लाया जाए, तो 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 इसके नीचे एक वन तो छिपा हुआ है ही, वन प्लस कॉस थीटा, बाय वन, यही चीज़ है ना। मल्टीप्लाई करते हैं इसको वन माइनस कॉस थीटा से, ऊपर भी न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी, वन माइनस कॉस थीटा से नीचे भी, ऊपर नीचे दोनों। अब हमारा हो जाएगा one plus cos theta one minus cos theta divided by one minus cos theta. ध्यान रखें a plus b a minus b का फॉर्मूला होता है a square minus b square, in one minus cos square theta बराबर साइन थीटा, तो sine theta by one minus cos theta. ठीक है, ध्यान रहे यहाँ पे स्क्वायर होगा क्योंकि one a plus b a minus b a square minus b square यानी one minus cos square theta बराबर साइन स्क्वायर थीटा। तो यही चीज़ तो हमको लाना था राइट हैंड साइड में, आ गया हमारा क्लियर तरीके से। तो right hand side hence proved हो गया ये क्लियर तरीके से, कोई दिक्कत भी नहीं हुआ, नो प्रॉब्लम। ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी है। ठीक है, आ, इतना बराबर इतना प्रूफ करना है। ठीक है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड ले लिया हमने, tan theta by one minus cot theta plus cot theta by one minus tan theta. यहाँ पर हमको प्रूफ में ये चीज़ लाना है क्लियर तरीके से, देख सकते हैं आप। हम क्या करते हैं, इस tan theta को लिख देते हैं sine theta by cos theta by one minus cos theta by sine theta plus cos theta by sine theta one minus sine theta by cos theta. Solve करते हैं, sine theta by cos theta ऊपर चला जाएगा, थोड़ा सा short form, sine theta by sine theta minus cos theta plus cos theta by sine theta multiply cos theta by cos theta minus sine theta. ठीक है, यहाँ पर आगे हम इसको सॉल्व करते हैं, sine square theta by cos theta sine theta minus cos theta plus cos square theta sine theta cos theta minus sine theta. ठीक है, यहाँ तक तो क्लियर है। अब आगे बनाते हैं इसको, sine square theta by cos theta sine theta minus cos theta. यहाँ पर हो जाएगा आपका माइनस कॉस स्क्वायर अब माइनस कैसे हुआ, तो यहाँ से माइनस हमने बाहर किया तो ये हो जाएगा साइन थीटा और माइनस जब बाहर ले लेंगे तो minus cos theta plus sine theta हो जाएगा, यानी sine theta minus cos theta हो जाएगा जब माइनस बाहर लेंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका जो एलसीएम हो जाएगा वो हो जाएगा साइन थीटा कॉस थीटा और sine theta minus cos theta. यहाँ पर हो जाएगा sine cube theta minus sine theta sine, तो हो जाएगा कॉस क्यूब थीटा, ये फॉर्मूला बन जाएगा। अब A cube minus B cube, A minus B, तो sine theta A minus B यानी कॉस थीटा, ए स्क्वायर यानी फॉर्मूला होता है ना ए क्यू माइनस बी की B cube, A minus B, A square plus A B plus B square, तो A square plus A B sine theta cos theta plus B square यानी cos square theta divided by sine theta cos theta sine theta minus cos theta. तो ये ये कैंसिल हो गया हमारा, ये वाला sine theta minus cos theta ऊपर नीचे। अब sine square theta plus cos square theta बराबर क्या होता है, वन होता है। यहाँ हो गया one plus sine theta cos theta divided by sine theta cos theta. तो सिंपली अलग अलग करते हैं इसको, तो अलग अलग करेंगे तो यहाँ पर जाएगा one by sine theta into cos theta plus sine theta cos theta by sine theta cos theta कितना हो जाएगा, वन आ जाएगा। आगे बनाते हैं तो वन बाई साइन थीटा यानी कि और one by cos cos theta. अच्छा यहाँ पर एक्चुअली जो आ रहा है वो आपका कुछ अलग ही वैल्यू आ रहा है। यहाँ पर देखा जाए तो प्लस में आ रहा है वन प्लस टेन थीटा आ रहा है। थर्टी नंबर क्वेश्चन देंगे तो टेन प्लस में आ रहा है यहाँ पर, लेकिन यहाँ वन तो ला दिए लेकिन प्लस में कैसे लाएंगे, तो अगर हम इस वन को लिखते हैं cos square plus sine square theta, cos square theta plus sine square theta divided by इस वन को लिख सकते हैं ना ये sine theta into cos theta plus one. अब अलग अलग करेंगे तो cos square theta by sine theta into cos theta. देखो जब कॉस स्क्वायर थीटा अलग अलग करेंगे, जगह कमी है तो अलग अलग जब करेंगे तो cos square theta by sine theta cos theta, यहाँ पर ये कॉस थीटा और ये कॉस थीटा, पावर वाले को काटेंगे तो कॉस बाई साइन कितना हो जाएगा कॉट थीटा प्लस फिर sine square theta by sine theta, sine square theta by sine theta cos theta हो जाएगा। तो यहाँ पर sine theta sine theta sine by cos will be tan, तो cot theta plus tan theta plus one. तो यहाँ पर हमारा राइट हैंड साइड आ गया, ये चीज़ प्रूव्ड हो गया क्लियर तरीके से, कोई दिक्कत नहीं, नो प्रॉब्लम। थोड़ा सा स्ट्रगल, उसके बाद सॉल्यूशन आराम से हो गया। तो या अभी अब तक के लिए इतना ही। If you like it then please share.
One है, चलिए इसको सॉल्व करते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेने हैं तो और लाइक भी कर दें। लेफ्ट हैंड साइड लेंगे हम यहाँ पर,
Sec to the power six theta. ध्यान रहे आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, सेक स्क्वायर थीटा इस पूरे पर पावर क्यूब, ठीक है, इस तरीके से लिख सकते हैं आप आराम से। उसके बाद इस सेक स्क्वायर थीटा को लिख सकते हैं one plus tan square theta, इस पूरे पर पावर क्यूब है। ध्यान रहे हम अब फॉर्मूला लगाएंगे ए प्लस बी का होल क्यूब, तो a cube plus b cube यानी टेन स्क्वायर थीटा इस पूरे पर power three plus a cube plus b cube plus three a square b यानी टेन स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर इंटू बी यानी one plus three a b square, three into one into b square, three into three a यानी tan square theta into b square यानी वन का स्क्वायर है ना, वन का स्क्वायर हो जाएगा। अब वन का क्यूब तो वन हो गया और टेन टू थ्री जा six, tan to the power six theta, ध्यान रखना three tan to the power four theta plus three tan square theta. यहाँ पर हमने ये चीज़ लाना था, ये चीज़ बिल्कुल अभी नहीं आया है, ठीक है। Tan to the power six theta तो आ चुका है लेकिन, और साथ में वन भी आ चुका है, ये यहाँ तक आ चुका है, लेकिन ये वाली चीज़ आपको लाना है, ये चीज़ यानी three tan square theta into sec square theta. तो कैसे करेंगे तो चलिए देखते हैं। इसको एज it is रहने दीजिए, इसमें कोई चेंजेस नहीं करना है क्योंकि ये ऑलरेडी आ गया है। प्लस यहाँ पर क्या करेंगे, थ्री टेन स्क्वायर थीटा आपको कॉमन ले लेना है, तो यहाँ पर बच जाएगा tan square theta plus one, तो यहाँ हो जाएगा one plus tan to the power six theta plus three tan square theta into sec square theta. तो ध्यान रखना राइट हैंड साइड में यही चीज़ लाना था, tan to the power six theta plus one plus three tan square theta into sec square theta. तो आगे ये हमारा कौन सा आ गया, राइट हैंड साइड, तो ये बिल्कुल प्रूव्ड हो गया, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, प्रूव्ड कर दिया हमने आराम से। ये हमारा थर्टी फोर है, बाकी जो थर्टी थ्री है या थर्टी टू है आप खुद से बना लेना। यहाँ पर आपको राइट हैंड साइड में जो लाना है वो है one by one minus cos A. आपने कुछ करना नहीं, वन प्लस कॉस ए को इसको कुछ चेंजेस नहीं करना है। इस साइन स्क्वायर ए को लिख सकते हैं one minus cos square A, और यहाँ हो गया वन प्लस कॉस ए। अब a square minus b square यानी ए माइनस बी यानी वन माइनस कॉस ए और one plus cos A, formula होता है ना, इसको तो लिख सकते हैं ना वन का स्क्वायर, तो a square minus b square, a minus b a plus b, ये वाला और ये वाला कैंसिल हो गया, तो यहाँ आ गया हमारा one by one minus cos A. तो ये हमारा राइट हैंड साइड आपका प्रूव्ड हो गया।
क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। ये कैसे होता है आपको हम ऐसे बता देते हैं। वन प्लस कॉस ए, कहीं ना कहीं इसको आप लिख सकते हैं one square minus cos square A. तो अगर आप इसको और एक्सटेंड करना, बढ़ाना है तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं one square minus cos A का होल स्क्वायर। ठीक है, आगे वही आ जाएगा one minus cos A one plus cos A. ठीक है, तो ये question number thirty four is completed. ये हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है। तो चलिए इसका स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, under root one plus sine A by one minus sine A. ठीक है, नेक्स्ट स्टेप में हमको क्या करना है, one plus sine A divided by one minus sine A. अब रेशनलाइजेशन कर देना है, ऊपर भी मल्टीप्लाई करना है वन प्लस साइन ए से, और नीचे भी यहाँ पर माइनस है तो प्लस वाले से मल्टीप्लाई ऊपर और नीचे दोनों। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका वन प्लस साइन ए इस पूरे का whole square divided by one minus sine A one plus sine A, यानी कितना हो जाएगा one minus sine square A root one plus sine A को whole square by one minus sine square A बराबर कॉस स्क्वायर ए। ध्यान रखना यहाँ पर राइट हैंड साइड में ये चीज़ लाना है। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं root one plus sine A by cos A इस पूरे का होल स्क्वायर। तो देखो स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा तो आ जाएगा आपका one plus sine A by cos A. तो यहाँ पर वन बाई कॉस ए जो हो जाएगा plus sine A by cos A हो जाएगा, कितना हो जाएगा sec A plus tan A. यही चीज़ तो लाना था, sec A plus tan A, तो ये आराम से हमने लेते आया, तो राइट हैंड साइड हमारा प्रूव्ड हो गया क्लियर तरीके से, कोई प्रॉब्लम भी नहीं हुआ। ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है। क्या है, one plus cos A by sine A बराबर sine A by one minus cos A. तो सबसे पहले आपने लेफ्ट हैंड साइड लेना है, यहाँ पर one plus cos A by sine A, आपने क्या करना है one plus cos A by sine A आपने मल्टीप्लाई करना है one minus cos A divided by one minus cos A. तो क्या हो जाएगा one plus cos A one minus cos A one square minus cos square A, यानी one minus cos square A by sine A one minus cos A. यहाँ पर one minus cos square A बराबर हो जाएगा sine square A by sine A one minus cos A. यहाँ पर sine A sine A cancel और इस पावर काटना है तो ऊपर बच गया sine A by one minus cos A. यहाँ पर हमने लेफ्ट हैंड साइड में ये वाला चीज़ लिया, राइट हैंड साइड में ये ला दिया, तो यहाँ पर राइट हैंड साइड ये चीज़ प्रूव्ड हो गया।
कोई दिक्कत? No problem. Question number thirty eight आप खुद से कर लेना। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पे आते हैं। लेफ्ट हैंड साइड ले लिया हमने, sec A minus tan A का whole square. Right hand side में ध्यान रखिए वन माइनस सॉरी हाँ one minus sine A by one plus sine A लाना है, ठीक है। तो sec A minus tan A का होल स्क्वायर, नीचे कुछ नहीं तो मान लो वन छिपा हुआ है, तो sec A minus tan A का होल स्क्वायर, इस वन को लिख सकते हैं sec square A minus tan square A, आराम से लिख सकते हैं। It means कि इसको हम ऐसे लिख सकते हैं sec A plus tan A sec A minus tan A. ये आपका कैंसिल हो गया, क्या बच गया ऊपर में? ऊपर में बच गया आपका sec A minus tan A, sec A minus tan A, sorry ये वाला चीज़ नहीं कटेगा, ठीक है। Sec A plus tan A तो मौजूद रहेगा, ये कटेगा, ठीक है। तो sec A minus tan A by sec A plus tan A. आगे हमको क्या यहाँ पर लाना है, एक्चुअली जो लाना है वो है वन माइनस साइन ए, ये चीज़ लाना है। यहाँ पर इसको वन बाई कॉस ए लिख सकते हैं और sine A by cos A, यहाँ पर लिख सकते हैं one by cos A plus one by sine A. तो यहाँ हो जाएगा one minus sine A by cos A, यहाँ पर सेक ए की जगह साइन बाई कॉस होगा, ठीक है, sine A by cos A. तो यहाँ पर हो जाएगा cos A by one plus sine A. यहाँ cos A cos A cancel हो गया, तो one minus sine A by one plus sine A. Left hand side में हमने ये चीज़ लिया, राइट हैंड साइड में हमने ये लेते आया, यही चीज़ तो लाना था, तो ये प्रूव्ड हो गया, क्लियर तरीके से प्रूव्ड हो गया। ओके, ये हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सी बी एस ई दो टू थाउजेंड सिक्स में आ चुका है, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन बनाते हैं हम। लेफ्ट हैंड साइड लेंगे पहले, one plus tan square A one plus one by tan square A. ध्यान रखना one plus tan square A बराबर होता है सेक स्क्वायर ए, तो यहाँ पर लिख देंगे sec square A Tan square A tan square A plus one, यहाँ पर हो जाएगा आपका one plus tan square A, तो sec to the power four A by tan square A, ठीक है। यहाँ पर हमको राइट हैंड साइड में से sine square A minus sine to the power four A लाना है, one by sine square A minus sine to the power four A, ठीक है। पर अब हम क्या करेंगे, सेक थीटा बराबर हमको पता है सेक ए बराबर वन बाई कॉस होता है, तो one by cos to the power four A into cos square A by sine square A. तो यहाँ पर cos square cos square cancel हो गया, यहाँ बच गया one by sine square A cos square A, ये बच गया। अब हम क्या करेंगे, now one by sine square A, अब इस कॉस स्क्वायर ए बराबर लिख सकते हैं one minus sine square A, तो यहाँ हो जाएगा one by sine square A minus sine square A into sine square A, sine to the power four A. यही चीज़ तो लाना था हमको, one by sine square A minus sine to the power four A आ गया हमारा, राइट हैंड साइड आ गया, तो ये चीज़ प्रूव्ड हो गया क्लियर तरीके से, कोई प्रॉब्लम भी नहीं हुआ, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है। हम क्या करेंगे, यहाँ से सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड ये चीज़ लेते हैं, क्या है, cot A minus cos A divided by cot A plus cos A. अब कैसे इसको लिखेंगे, तो यहाँ पर सोचिए थोड़ा सा, देखो इस कॉट ए को ऐसे लिख सकते हैं cos by sine, cos A by sine A plus cos A. Solve करते हैं इसको, cos A minus sine A into cos A by sine A, ये ऊपर चला जाएगा sine A cos A plus sine A into cos A, ये ये sine A sine A cancel हो गया, यहाँ पर हो जाएगा cos A minus sine A cos A by cos A plus sine A into cos A.
यहाँ पर कॉस को जब कॉमन लेंगे तो कैंसिल हो जाएगा, तो कैंसिल हो जाएगा तो वन माइनस साइन ए हो जाएगा by one plus sine A. अब क्योंकि यहाँ पर राइट हैंड साइड में जो है कॉसेक के टर्म में है तो हम यहाँ पर इसको कॉसेक के टर्म में लिख देंगे, तो वन माइनस साइन ए बराबर वन बाई कॉसेक ए और one plus one by cosec A, यहाँ हो जाएगा cosec A minus one cosec A plus one, right hand side proved हो गया। ठीक है, आराम से बन गया, कोई दिक्कत भी नहीं, देख लीजिए बार बार।